महराजी, क्या भक्तों पर भी प्रारब्ध का प्रभाव रहता है? भक्तों के लिए प्रारब्ध नाम की कोई चीज नहीं है, वह तो ज्ञानियों के लिए है, जिनका भगवान से संबंध हो गया है, उनका प्रारब्ध क्या कर सकता है? महराजी, तत्व ज्यान और भगवद दर्शन इन दोनों में कौन स्रिष्ट है? तत्व ज्यान में केवल शुद्ध प्रम ही रहता है, उसमें भगवद और भगवान का अत्यन्त अभाव है, इसलिए मुमुक्षू के लिए तत्व ज्यान शेष्ट है, क्योंकि वह निर्वान पद है, और भगवद के लिए भगवद दर्शन शेष्ट है, क्योंकि उसमें भगवत और भगवान दोनों रहते हैं, यह प्रेम पत है, इन दोनों में भगवत दर्शन ही अधिक उपादे और विशेश हित कर है, महराज जी द्वाइत वादी और अध्वाइत वादी का मेल कैसे हो सकता है, इन में एक तो इश्वर से अपना भेद मानता है, और दूसरा अपना अभेद मानता है, इन दोनों का मेल क्यों नहीं हो सकता, क्या अध्वाइत वादी भजन नहीं कर सकते हैं?őसरी नारदादी क्या अध्वाइत अध्वाइत आदी नहीं है, जो अहरनिश कीर्टन करते हैं, भगवान शंकर ग्यानीयों के गुरु होकर भी, रात दिन राम नाम चपते रहते हैं। तथा वशिष्ठ जी अद्वाइत के आचारिय होकर भी निरंतर कर्मकांड में लगे रहते हैं। जगत गुरू शंकराचारिय ने भी देखो कैसे कैसे सुधार किये। भला अद्वाइत वादी क्या नहीं कर सकता। ये बड़े वीर और निर्भाई होते हैं। तथा सब कुछ करते हुए भी कुछ नहीं करते। अद्वाइत वाद किसी भी चेज को बनाता या बिगाडता नहीं है। संपूर्ण आभुशन सुवर्ण मात्र है। यह जानने के लिए क्या आभुशनों को बिगाडने की आवश्यक्ता है। महराजजी, तत्व ज्यान होने के पश्चात भगवान के दर्शन हो सकते हैं या नहीं। हो सकते हैं। जब तक प्रारब्ध रहता है, तब तक प्रारब्ध जनित इच्छा भी रहती है। इसके लिए प्रारब्ध जन्यमानी जाएगी। निश्काम कर्म या निश्काम भगति के बिना तो ज्यान प्राब्ध हो ही नहीं सकती। और निश्काम भगति में जो भगवत ध्यानादी किया जाता है, वह सकाम न होने पर भी। उसमें भगवत धर्शन की कामना छिपी रहती है। निर्वान पद या मोक्ष की प्राक्ति होने से पहले उसे ज्यान खुझ आता है। उसके पश्यात यदि उसे भगवत धर्शन की इच्छा होती है, तो उसे प्रारब्ध जन्य ही मानना होगा। नहीं तो उसे ज्यान होने में ही शंका होगी। महराजी, भगवत धर्शन होती ही तत्वग्यान हो जाता है या कालांतर में होता है। अर्थाद, ऐसे भग्त को उसके जीवन काल में ही तत्वग्यान हो जाता है या मृत्यू के पश्चात होता है, अत्वा, उसे तत्वग्यान होता ही नहीं है ग्या। तत्व ग्यान भगवत दर्शन के साथ भी हो सकता है और कालांतर में भी दर्शन के बाद यदि ग्यान की इच्छा हो तो ग्यान हो सकता है परन्तु जो भगवत प्रेम में मस्त है वह तो ग्यान चाहता नहीं फिर बिना चाहे उसे ज्ञान कैसे मिलेगा तत्व ज्ञान की तरह भगवद दर्शन के पश्चात भी काम क्रोध आदी का लेश नहीं रहता क्योंकि उसे तो सब भगवद रूप या भगवद लीला ही दिखाई देता है फिर बह किसे कैसे और क्यों द्विश करेगा देखो मित्र का पत्र मिलने पर